Yes, ready for dictation, start. उपाध्यक्ष महोदय, जनता पार्टी की तरफ से केंद्र राज्य संबंधों पर सरकारिया आयोग को दिए गए एक ज्ञापन में मांग की गई है कि राज्यपालों की नियुक्ति और विधानमंडलों में बहुमत का परीक्षण कराने के उनके अधिकारों के बारे में एक स्पष्ट सामान्य सिद्धांत लागू होना चाहिए विराम। यह ज्ञापन आज यहाँ संसद में जनता पार्टी के नेता ने जारी किया विराम। ज्ञापन में यह साफ साफ कहा गया है कि अक्सर राज्यपालों की नियुक्ति दलगत दृष्टिकोण के साथ और राजनीतिक संरक्षण देने के लिए की जाती है विराम। राज्यपालों की नियुक्ति के लिए राज्य के मुख्यमंत्रियों से सलाह मशविरा नहीं किया जाता और न उनसे सहमति ली जाती है विराम। यह भी नहीं देखा जाता कि भावी राज्यपाल योग्य, सक्षम और निष्पक्ष है भी या नहीं विराम। अतः मेरे विचार में इस पृष्ठभूमि में यह ज़रूरी है कि राज्यपाल के अधिकारों और कार्यक्षेत्र के बारे में संविधान में पर्याप्त सुरक्षा हो विराम पहरा। ज्ञापन में यह भी कहा गया है और मेरा भी यही सुझाव है कि सरकार बनाने के लिए बहुमत के दावे का परीक्षण विधानसभा के अंदर होना चाहिए, राज्यपाल के निवास या कक्ष में नहीं विराम। बहुमत के संबंध में अगर कुछ संदेह पैदा होने पर यह ज़रूरी है कि राज्यपाल मुख्यमंत्री को विधानसभा में बहुमत सिद्ध करने के लिए उचित निर्देश दें विराम। यही पद्धति लोकसभा में बहुमत का पता लगाने के लिए राष्ट्रपति को अपनानी चाहिए विराम। सरकार गिरने की हालत में अगर कोई दल या संयुक्त मोर्चा विधानसभा में अपना बहुमत स्थापित न कर सके तो विधानसभा भंग कर दी जानी चाहिए और जल्द ही नए चुनाव कराए जाने चाहिए विराम। केवल मुख्यमंत्री की सलाह मानकर राज्यपाल को विधानसभा का सत्र स्थगित नहीं करना चाहिए और न ही अध्यादेश जारी करना चाहिए विराम पहरा।
ज्ञापन में यह भी मांग की गई है कि संविधान में संशोधन करके ऐसा प्रावधान किया जाए जिससे राज्य विधानमंडल द्वारा स्वीकृत विधेयक पर राष्ट्रपति तीन महीने के अंदर विचार करने के लिए बाध्य हो विराम। मेरा यह भी सुझाव है कि प्रशासनिक और वित्तीय अधिकारों का विकेंद्रीकरण किया जाए, न केवल केंद्र से राज्यों तक बल्कि पंचायत स्तर तक इन अधिकारों का विकेंद्रीकरण हो विराम। कई केंद्रीय एजेंसियां और बोर्ड ऐसे क्षेत्रों में काम कर रहे हैं जो राज्य के अंदर आने वाले विषयों और संविधान की सातवीं अनुसूची के समवर्ती विषयों में शामिल हैं विराम। इसमें से कुछ केंद्रीय संगठन राज्यों के स्वायत्त अधिकारों में हस्तक्षेप करते हैं, जिसे रोकना चाहिए विराम पहरा। केंद्र तथा राज्यों के वित्तीय संबंधों के प्रसंग में मेरा सुझाव है कि आयकर, जिसमें कि कंपनी कर भी शामिल है, केंद्र और राज्यों में समुचित आधार पर बंटवारा होना चाहिए विराम। केंद्र और राज्यों के खर्च की जांच के लिए एक राष्ट्रीय व्यय आयोग की स्थापना की जाए विराम। अधिकतर ओवरड्राफ्ट की शिकायत सुनने में आ रही है विराम। ओवरड्राफ्ट इसलिए होता है चूँकि राज्य अपनी विकास से संबद्ध जिम्मेदारियों और उपलब्ध वित्तीय संसाधनों में संतुलन नहीं बना पाते विराम। इसे दूर करने की ज़रूरत है ताकि राजनीतिक आधार पर ओवरड्राफ्ट देने की कोई गुंजाइश ही न रहे विराम। उल्लेखनीय है कि केंद्र पहले ही आगे से ओवरड्राफ्ट खत्म करने की घोषणा कर चुका है विराम।